हे गाईज, वेलकम टू माई चैनल आज की इस वीडियो में हम जॉन मिलिंग्टन सिंच के बारे में पढ़ने वाले हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं सिंच का बर्थ 16 एप्रेल को 1871 में आयरलैंड के कैपिटल डुबलिन में हुआ था ये एक आयरिश ड्रामेटिस्ट थे, इनको इनके लिखे हुए एक प्ले के लिए सबसे जादा जाना जाता है जिसका नाम है The Playboy of the Western World सिंच पाच बच्चों में सबसे चोटे थे और ये प्रोटेस्टन फैमिली से बिलॉंग करते थे 1872 में ही इनके फादर की देथ हो गई थी इन बच्चों की परवरिश इनकी highly religious मदर ने करी सिंच प्राइवेट स्कूल बस कुछ ही टाइम के लिए गए क्योंकि इनकी health issues के वज़े से इनकी attendance बहुत जादा कम हो गई सिंच को health issues होने की वज़े से सिंच की मदर ने एक प्राइवेट ट्यूटर को हायर किया जो सिंच को घर पर पढ़ाए December 1892 में सिंच ने Trinity College से डिगरी ली सिंच म्यूजिक में बहुत जादा interested थी उनका aim musician बनना था सिंच को वॉयलन की studies की वज़े से Royal Irish Academy से scholarship मिली कि वो music की advance study कर सकते हैं इसी time सिंच ने poetry लिखना शुरू किया था अपनी मदर के पास सिंच 1893 तक रहे फिर सिंच music की आगे की studies करने के लिए जर्मनी चले गए लेकिन सिंच बहुत जादा nervous थे stage पर perform करने के लिए इसी लिए ये अपनी nervousness से बहुत जादा निराश हो गए इसी लिए इन्होंने अपना musician बनने का aim छोड़ दिया और literature पर focus करने लगे सिंच पैरिस चले गए जहां पर इन्होंने poetry और literary criticism लिखना शुरू किया 1895 में सिंच इटली में Italian language study करने लगे फिर सिंच एक young woman Cherry Matheson से मिलते हैं सिंच को Cherry बहुत जादा पसंद आ जाती है लेकिन Cherry Matheson सिंच के proposal को reject कर देती है 21st December 1896 में सिंच Cornel Hotel में William Yeats से मिलते है Cornel Hotel Paris में है Yeats ने सिंच को advice दी कि सिंच तुम्हें Paris छोड़ देना चाहिए और Ireland के West Coast पर जो Iran Islands हैं वहाँ पर चले जाना चाहिए वहाँ पे रहो और वहाँ के lifestyle के बारे में लिखो एक्सप्रेस करो Finally सिंच ने यही किया और वो Iran Islands चले गए सिंच पहली बार Iran Islands में 1898 में spring season में रुके थे सिंच ने वहाँ के लोगों से बात करी और stories सुनी Iran Islands का जो पहला experience था सिंच ने उसे अपने work The Iran Islands में बताया है The Iran Islands सिंच ने 1901 में लिखा था 1901 में सिंच ने अपना first play When The Moon Has Set भी लिखा था इस play में एक नास्तिक की कहानी को बताया है जिसे एक बहुत ही religious lady से प्यार हुजाता है सिंच ने 1902 में two verse plays compose किये थे जब सिंच विकलों में थे तब उन्होंने three plays लिखे थे Riders to the Sea, In the Shadow of the Glen and The Tinker's Wedding सिंच को लिंफोमा नाम की बिमारी हो गई थी और लिंफोमा से ही सिंच की देथ हुई सिंच की देथ 24 मार्च 1909 में हुई थी पूरे lifetime, सिंच ने राइटिंग में ही time spent किया इनकी राइटिंग बहुत ही realistic और powerful होती थी इनके works है In the Shadow of the Glen, Riders to the Sea, The Well of the Saints, The Aran Islands, The Playboy of the Western World, The Tinker's Wedding, Poems and Translation, The Ardra of the Sorrows ये सारे works थे सिंच के भले ही सिंच की देथ 38th birthday से पहले ही हो गई थी लेकिन इनकी लिखी हुई राइटिंग का audience, writers और Ireland के culture पर बहुत impact पड़ा So guys, हम John Millington सिंच के बारे में अच्छे से समझ चुके है अगर आपको वीडियो helpful लगे तो ज़रूर लाइक करें And subscribe to my channel और धीर सारी comments करें Thank you